महाराष्ट्र सोलापुर जिले से एक ब्रामन देवता हैं जिनका नाम है यश्वन्त तनलेकर यहनोंने प्रश्ण किया हुआ है कि किष्णा अजिन पर इस्त्री बैठ सकती है क्या किष्णा अजिन माने काले मिर्ग चर्म पर कोई महिला बैठ करके पूजा पाट कर सकती है यह यह पूछना चाहरा है देखिए किष्णा अजिन पर बैठना या किसी भी अजिन पर यानि मिर्ग चर्म पर बैठना ब्रह्मचारी के लिए बहित किया गया है ब्राह्मन ख्षत्रिय वैश्य वर्ण वाले तीनों ही ब्रह्मचारी गुर्कुल में वेदाध्यन करते समय वो मुर्वचर्म पर बैठें मुर्वचर्म को इधारण करें ये सब शास्त्रिय विधान है परंतु ग्रियस्थों के लिए मुर्वचर्म का निशेद है चाहे वो पुरुष हो या स्तिरी हो ग्रियस्तों के लिए व्याग्र चर्म का विधान है सिम्ह का चर्म खास रूप से पुत्रवान ग्रियस्तों को चाहे वो महिला बेहन हो या पुरुष भाई वर्ग हो किसी को भी नहीं बैठना चाहिए पुत्रवान गिरही पुत्रवान गिरही मृग चर्म प्रयतनेन वरजये ये इस्मृत्य अंतर का बचन है देखिए आसनों के कुछ गुण बताए गए हैं किस आसन में कौन से गुण हैं वो भी साथ में बतला देता हूँ ये शुभासन है पर इनके अधिकारी अलग अलग है इस श्लोक में कहा गया है कि मिर्ग चर्म पर बैठ करके ब्रमचारी जब वेदाध्यन करते हैं तो ग्यान शिद्धि ही उनको सीग्र ग्यान प्राप्त होता है बेदों का ग्यान प्राप्त हो जाता है मोक्ष श्रीर व्याग्र चर्मन और व्याग्र चर्म पर सिम्व के चर्म पर बैठ करके जो जब अग्यान करते हैं तो उनको मोक्ष की प्राप्ति और श्री बैभब कीर्ती लक्षमियादि की प्राप्ति होती है वंश आसने व्याधि नाशह वंश वांस के आसन पर व्याधि नाशह व्याधि नश्ट हो जाती है कंबले दुख मोचनम और कंबल का आसन वो भी रक्त कंबल लाल बड़ा स्रेष्ट आसन है इस पर दुख मोचनम समस्त प्रकार के दुखों का मोचन हो जाता है शास्त्रों में कुछ विहत आसन है कुछ निशिद्ध आसन है निसिद्ध आसन बताए गए हैं कि इन पर बैठ करके कभी भी जपार्चन, पूजन, बंदन, भगवदार आधना किसी को भी नहीं करनी चाहिए उनको और सुने धरन्याम दुख संभूतर या धरनी प्रतिव पर बैठ जा कोई आदमी बिना आसन कर तो दुख संभूती ही आधी नहीं करना चाहिए दौट भाग्यम, दार्जासने लकडी के आसन पर पट्टे इत्याद पर बैठ करके या कोई लकडी पर बैठ करके किसी ब्रक्ष की सुखी हुई टेहनी पर बैठ करके वोई जब तब करते हैं तो दौर भाग्य दुर्भाग की प्राप्ति होती है ये भी निशिद्ध है वंशासने दरिद्रास्यात वांस का आसन जो दरिद्रता प्रदान करता है वांस के आसन पर नहीं बैठना चाहिए पर उपर का गया था वंशासने व्यादिनाशा वांस के आसन पर बैठने से व्यादियों का नास हो पाधि कर सकते हैं और सामानी रूप से गिर्यस्त ब्रह्मचारियों को नहीं करना चाहिए पाशान ब्याद पीड़नम पाशान पर पत्थर पर बैठ करके कोई साधना करते हैं तो ब्याधियों से पीड़ित हो जाता है त्रिनासन यशोर हानी यशो हानी पत्तों के आसन पर बैठ करके जब करने से कीर्थी का अक्षय होता है त्रिन यानि यह घास पूसके कोई त्रिन बना करके जो कुशा आदी भी त्रिन में परिगनित हैं पर कुशा का आसन तो भी हित है शास्त्रों में भी हित किया गया है पर अन्य अभी हित त्रिनों को एकत के जो आसन बना करके बैठते हैं तो तुर्णाशन यसोहाने तुर्णाशन पर बैठने से यसकी रिट्Time वाइभाव आदिका u होता है पल्लवईश चित्विभ्रमहा और पल्लव पर बैठ करके पत्तों पर जैसे पत्ते जो बायू में हिलते रहते हैं इसी प्रकार उसका चित्विभ्रम हो जाएगा एक जगह एकाग रोग करके नहीं लगेगा इसलिए पल्लवों के पत्तों के आसन पर बैठ करके भी जब तब साधना निशिद्ध है जब अध्यान तपो हानिम कुर्वन वस्त्रासनम तथा और साधना जब तब इत्याद की आनी हो जाती है यद कोई वस्तर के आसन पर बैठ करके जब तब करता है इसलिए वस्तर के आसन पत्ते के आसन पत्थर के मिटी के लकडी के और तिनों के आसन पर किसी को भी बैठ करके जब तब इत्याद नहीं करना चाहिए आशन कुशा का आशन होना चाहिए कंबल का होना चाहिए और ब्याग्र चर्म और मिर्ग चर्म जो मिर्ग चर्म परंतु ग्रियस्तों के लिए निशिद्ध है बंश आशन अन्यों के लिए निशिद्ध है केवल ये जिन के लिए जो बहित किये गए हैं वे उनी आशन पर बै ब्रमचारी और ग्रियस्त बांस के आसन पर नहीं बैठे और ब्रमचारी लोग जो है सिंध के चर्म पर व्याग्र चर्म पर नहीं बैठें ये निशिद भी हैं तो जो सर्वता निशिद हैं या किसी आश्रम या वरण में निशिद हैं उनका भी हमें परिपालन करना चाहिए बिधी से निशेद बलवान होता है इस बात काम को सरवथा परिज्ञान रखना चाहिए निशिद परिबर्जन पूर्वक बिधी का पालन करने पर ही संसिद्धी की प्राप्ती होती है शास्त्र में वेदों में मंत्र और बिधी दोनों का प्रतिपादन किया गया है मंत्र सहिता भाग विधी ब्रह्मन भाग तो कुछ समाज ऐसे हैं आज समाज आदी जो कि मंत्र भाग को तो मानते हैं बिधी यानि वेद भाग को नहीं मानते हैं हमारे यहां जो लिखा हुआ है कात्यान मुनी के द्वारा प्रतिग्या सूत्रम में सरवप प्रतमई सूत्र है कि मंत्र ब्रहामन योर वेद नामधेयम मंत्र और ब्रहामन दोनों ही मिल करके वेद हैं मंत्र और बिधी भगवान श जो है मंत्रों पर भी नहीं दिया है यह शास्त्र बिधिम उस्रिज्य वर्तते कामकारता है न ससिद्धिम अवापनोती न सुखम न परांगतिम जो शास्त्र की बिधि का उलंगन करके मनमान आच्रन करते हैं उन्हें किसी भी प्रकार की कभी भी कोई भी संसिद्धी प्राप्त नहीं होती इसलिए यह शास्त्र बिधिम बिधि का उलंगन करते हैं उन्हें कभी भी बिभूती का अलंवन नहीं होता इसलिए सदैव बिधि का परिपालन करना चाहिए हर हर महादेव झाल झाल